तो rajasthan की झीलों से संबंधित 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपका welcome है। ये सभी ऐसे क्वेश्चन हैं दोस्तों जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं डेफिनेटली। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के साथ। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। तो सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है, rajasthan की सबसे मीठे पानी की कृत्रिम झील है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी जयसमंद झील है, जो कि उदयपुर जिले में स्थित है। यह सबसे मीठे पानी की बड़ी कृत्रिम झील है rajasthan राज्य में। नेक्स्ट है, rajasthan की सबसे बड़ी अंतःप्रवाह झील है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जयसमंद झील है, अंतःप्रवाह वाली सबसे बड़ी झील। नेक्स्ट है, जयसमंद झील कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, पुष्कर झील को स्वच्छ रखने का संयोग कौन से देश से हो रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये जो कनाडा जो देश है वो सहयोग कर रहा है भारत का, ताकि पुष्कर जो झील है उसे स्वच्छ रखा जा सके। नेक्स्ट है, rajasthan की पवित्र झील है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये एक पुष्कर जो झील है वह सबसे पवित्र झील मानी जाती है rajasthan की। नेक्स्ट है, rajasthan की प्राचीन प्राकृतिक झील है, मतलब प्रकृति से बनी हुई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ये पुष्कर झील है। नेक्स्ट है, भारत में कुल नमक उत्पादन का सांभर झील में कितना उत्पादन होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो 8.7% जो नमक का उत्पादन है वह सांभर झील से होता है भारत में। नेक्स्ट है, rajasthan में किस जिले में पलाया बोले तो बूझ झील है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जैसलमेर जिले में स्थित है पलाया या बूझ झील। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी खारे पानी की झील नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो कायलाना झील है जो कि जोधपुर जिले में स्थित है, ये खारे पानी की झील नहीं है। इसके अलावा सांभर झील जो कि जयपुर में है, पंचभद्रा झील जो कि बाड़मेर में है, लूणकरणसर झील जो कि बीकानेर में स्थित है, ये तीनों ही खारे पानी की झीलें हैं। नेक्स्ट है, इनमें से खारे पानी की झील कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो पंचभद्रा जो झील है वह खारे पानी की झील है। इसके अलावा जयसमंद, सिलीसेढ़ और राजसमंद ये तीनों ही मीठे पानी की झीलें हैं। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी मीठे पानी की झील से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कायलाना झील है जो कि मीठे पानी की है। इसके अलावा डीडवाना, पंचभद्रा, लूणकरणसर ये सभी खारे पानी की झीलें हैं। नेक्स्ट है, rajasthan की किस प्रसिद्ध झील पर नटनी का चबूतरा निर्मित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये पिछोला झील पर स्थित है नटनी का चबूतरा। नेक्स्ट है, जग मंदिर व जग निवास महल किस झील पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पिछोला झील पर स्थित है जग मंदिर और जग निवास महल। नेक्स्ट है, कोलायत झील स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बीकानेर जिले में स्थित है कोलायत झील और इसके पास में ही कपिल मुनि का आश्रम बना हुआ है जहां पर हर साल मेला लगता है। नेक्स्ट है, गेप सागर झील किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी डूंगरपुर जिले में स्थित है गेप सागर झील। नेक्स्ट है, गढ़सीसर सरोवर कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी जैसलमेर में स्थित है गढ़सीसर सरोवर। नेक्स्ट है, सीलीसेट झील किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अलवर जिले में स्थित है सीलीसेट झील। नेक्स्ट है, फाय सागर झील कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अजमेर जिले में स्थित है फाय सागर झील। नेक्स्ट है, पिचोला झील को वर्तमान में किस झील से जोड़ा गया है? तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी फतेह सागर झील से जोड़ा गया है वर्तमान में पिचोला झील को। नेक्स्ट है, वह झील जिसके तट पर संगमरमर के 25 शिलालेख है। ऑप्शन नंबर ए राजसमंद झील है जिसके तट पर 25 संगमरमर के शिलालेख है। नेक्स्ट है, वह झील जिस पर नौ चौकी की पाल पर मेवाड़ के इतिहास संस्कृत भाषा में लिखा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी राजसमंद झील पर लिखा हुआ है जहां पर नौ चौकी पाल स्थित है और संस्कृत में सारा इतिहास लिखा हुआ है मेवाड़ का। नेक्स्ट है, सर प्रताप ने किस झील का निर्माण जोधपुर में करवाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कायलाना झील का निर्माण करवाया था सर प्रताप ने जोधपुर में। नेक्स्ट है, राज्य में खारे पानी की सर्वाधिक झीलें किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी नागौर जिले में स्थित है सर्वाधिक खारे पानी की झीलें। नेक्स्ट है, नवलखा सागर किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बूंदी जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, कावोद झील कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जैसलमेर जिले में स्थित है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये 25 क्वेश्चन जो कि राजस्थान की झीलों से रिलेटेड थे दोस्तों आपको पसंद आएंगे दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर भी कर दीजिए। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। Thank you दोस्तों।